योग गुरू बाबा रामदेव एक नीची कारकर में शिर्कत करने जोदपूर पहुंचे चार्टेट विबान से आए बाबा एरपोर्ट पर मीडिया से मुखातिब हुए जहुनोंने लोग सबचनाओ को लेकर एक बड़ा दावा किया कहा कि विदेशित ताक्तें मोदी को रोकना चाहती है लोग सबचनाओ में नेताओं के बड़बोले पन पर बाबा ने कहा कि निर्वाचन आयोग ऐसे लोगों पर कड़ी कारवाई करे और साथ ही ऐसा करने वालों पर चुनाओ लड़ने से रोकने की कारवाई भी की जाए कि मोदी ने बुरा क्या कर दिया इस देश के लिए उस व्यक्ति की नियत नित्रत्व चरित्र इस देश के हित्मे और आखिर इतनी हाय तोबा क्यों एक व्यक्ति के लिए जिसका अपना घर परिवार नहीं जिसकी भारत माता अराध्या है और राश्ट्र धर्म को अपना कर्म मान करके जो 24 घंटे भारत के लिए सोस्ता जीता है और भारत की सिमाओं की सुरक्षा से ले करके सिक्षा की, स्वास्थे की सुरक्षा, किसानों की, खेती की सुरक्षा हमारे वरत्मान और भविश्चे की इस रक्षा की जो चिंता करता है देश में इतना बड़ा विकास का काम किया इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर के आईश्मान भारत से लेकर के बिजली पानी सड़क से लेकर के जो वो कर सकते थे सो से जादा बड़ी उजनाई बना करके किया इसलिए इस बार मोदी जी को 2019 में देश दुबारा मोका देगा ये देश में मोदी की हवान